कि थे हैलो एरवारम पिर स्वागात आप संभी मिरे क्लास में Перना जाएय। तो आज की इस वेडियो में ने को फीजिक्स में फिरन्स की फर्मुला दिया हुआ हूआ है वो पुरूब करेंगे सबसे पहले हम इसमें उत्तर लेंस कोई करेंगे देक्यां उत्तर लेंस में है यह उत्ता लेंस हो गया और यह हो गया उस लेंस का द्वाराख हो गया उसके बाद यह हम परधान अक्षि दे देते हैं इसे परधान या मुख्य अक्षि बोलते हैं यह इसका प्रकाश्य केंद्र है यहां से यहां तक इसका हम फोकुस माल लेते हैं यहां से यहां तक कोई भी दूरी मापेंगे तो हम प्रकाश्य केंदर से मापेंगे तो यह प्रकाश्य केंदर यहां से ले लेते हैं यहां तक क्या है इसके कुल में F है फिर हम आप क्या करते हैं यहां से यहां जितना दूरी है इधर भी हम ले लेते हैं चलिए यहां पर 2F ले लिए उसके बाद य अपर के रियल फोकस हो गया इधर भी ले लेता है एक दैस्ट यहाँ पर 2-f डैस ले लिए अब क्या करेंगे इस लेंस का हम नाम दे दीये एप अब क्या करता है एक बस्तु हम यहाँ पर रखें एक बस्तु हम भलत रांकर नंत और चेदी बीच एई लेंस के सामने तो पुर्टन के बाद निकलता है चलिए यहां पर हमाल लेते हैं है इसके बाद दुसरा किरन अगर प्रकाशिक केंद्र से जाता है तो अब बरतन के बाद सीधें चला जाता है तो हम यहां से यह ले लिए इसको यहां कर लेते हैं 2F अब देखें जहां पे कटता है दो रेखा आपस में जहां पे कटता है परतेवेंब वहीं बनता है तो यहाँ पे कटा तो परते विम्ब यहीं बनेगा कैसा बनेगा देखें यह बस्तु जो है सीधा है और परते विम्ब फुल्टा बना ठीक यहाँ पे हम इसका नाम दे लेते हैं A, B A, B क्या है एक बस्तु है जिसका परते विम्ब A' and B' है अब क्या करेंगे यहाँ से यहाँ से लेके यहाँ की दूरी कितनी होगी बस्तु की दूरी हम U से दिनोट करते हैं और परते विम्ब की दूरी को हम यहाँ माल लेते हैं परते विम्ब की दूरी यहाँ से यहाँ इसको हम भी द्वारा denote करते हैं अब क्या करते हैं इसके बारे में निखलेते हैं यह लेंस जो है एल इसके बारे में सबसे पहले निखलेते हैं यहाँ पर हम लिखते हैं कि एल एक कौन सा लेंस है उत्तल लेंस है उत्तल लेंस है उत्तल लेंस है जिसके यह परधान अक्ष पे two f dash और इधर अनंत है, इसके बीछ एक बस्तू रखा हुआ है, जिसके two f dash और two f dash और anant anant पर एक बस्तू रखा हुआ है एक बस्तू रखा हुआ है जिसका परत्वे मिम कहा बनता है दर्पन के दाई और 2F और F के बीच बनता है रखा हुआ है जिसका यहां लिख लेते हैं जिसका परति बिम्ब जिसका परति बिम्ब लेंज लेंज के दाई और दाई और 2F और F के बीच बनता है अब क्या करेंगे इसके बारे में लिख लेते हैं यहां अब इसके लटू एक बस्तू है एक बस्तू है अब बरावर क्या है एक बस्तू है उसके बाद यहां पर एडैस और बीडैस क्या है एडैस बीडैस परते बिम्ब है परते बिम्ब यह है बस्तू और यह है परते बिम्ब उसके बाद यहां पर हम लिख लेते हैं कि यह जो दूरी है किसकी दूरी है यू इक्वल टू क्या है यह बस्तू की दूरी है यहां से यहां तक बस्तू की दूरी है यह हो गया बस्तू की दूरी उसके बाद देखिए यहां से यहां तक यह भी क्या है यह है परते बिम्ब की दूरी भी इक्वल टू है परते बिम्ब की दूरी परते बिम्ब की दू दूरी है इस लेंस का उत्तर लेंस का फोकस दूरी तो एफिकल्टू क्या है फोकस दूरी हो गया अब क्या करेंगे यहां पे हम एम दे देते हैं एम दे लिए है अब हम आगे बढ़ते हैं चित्रानुशार लेंगे अब देगे चित्र में क्या है यहां पे यहां से लेते हैं ओ ए बी यह क्या है ओ ए बी एक तिर्भूज है ओ ए बी उसके बाद जस्ट इधर देखिए ए डैस बी डैस और ओ या तो आप यहां से ले सकते हैं ओ बी डैस ए डैस ओ बी डैस यह दोनों तिर्भूज आपस में क्या है समरूप है समरूप है कैसे है देखिए यह वला एंगल नैंटी है और इसमें भी यह एंगल नैंटी है उसके बाद देखिए यह एंगल और यह एंगल दोनों तिर्भूज में क्या है वेनिष्ट समझे इसे बोलते हैं सिर्षा आभी मुख कोन बोलते हैं जब किसी भी तिर्भूज की दो कोन बरावर होता है तो तिसरा कोन भी बरावर होता है इसका मतलब हुआ ये कोन भी बरावर होता है इस हिसाब से ये वला तिर्भूज और ये बला तिर्भूज कौनसा O, A, B और ये बला O, B- A- दोनों क्या होगा? दोनों होगा, शमरूप होगा तो यहां पर हम लिख लेते हैं तिर्भूज A, B यहां से लेते हैं सबसे पहले O, A, B O, A, B यह है शमरूप का चिन किसके शमरूप है? O, B- A- O, B- A- अब आपको पता होगा कि जब दो तिर्भूज समरूप होता है तो उसका भूजा क्या होता है? शमानुपाती होगा मतलब इसका लंब, इसकी लंब के शमानुपाती होगा इसका मतलब है A, B, बटे में क्या देंगे? A-B- यही समानुपाती का नियम होता है तो यहाँ हम लिख लेता है A, B, बटे में A-B- क्या लिखे? A, B कि शमानुपाती होगा? A-B- अब क्या करेंगे? इक्वल टू आप यहाँ देख सकता है इसका जो अधार है यहाँ से O, A या A, O किसके समानुपाती होगा? B-OK किसके होगा? B-OK तो हम इसके बटा में क्या लिख सकते है? यह बला लिख सकते है मतलब O, A समानुपाती किसके होगे? O, B-A इसको हम फर्स्ट एक्वेशन माल लेते हैं अब देखें यहाँ पे O, M को हम मिला देते हैं एक बार इसको O, M को हम मिला दिये O, M को मिलाने पे आप देखते होंगे कि यह बला यहाँ से लेते हैं यह F यहाँ नहीं है यह F यहाँ है F, O, M F, O, M और यह F, B-A- यह दोनों तिर्भूज बन रहा है यहाँ से देख सकते हैं यह तिर्भूज हो गया और यह बला तिर्भूज हो गया F, B-A- और F, O, M देखें इसले 90 है और इसले भी 90 है यह बला एंगल और यह बला एंगल दोनों में क्या है सिर्षा अभिमुक कोन है मतलब यह एंगल X होगा तो इसका भी X होगा यह 90 है, यह 90 है यह कोन, यह कोन दोनों में बरावर है तो तिसरा कोन भी बरावर होगा अजब तीनों कोन बरावर है इस हिसाब से क्या होगा यह तिर्भूज, इस तिर्भूज के क्या होंगे समरूप होंगे तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं OM OM को मिलाने पर OM को मिलाने पर क्या बना यह बला तिर्भूज FOM F Tिर्भूज FOM किसके समरूप होंगे FB-A- FB-A- F A- FB- FB- और A- अभी पता है कि जब दो तिर्भूज समरूप होता है तो उसके भूजा भी क्या होता है शमानुपाती होता है OM समानुपाती किसके होंगे A-B- और यह F O किसके होंगे B-F के तो हम यहाँ पे लिख लेता है OM OM किसके शमानुपाती होगा A- और B- A-B- फिर क्या होगा यहाँ पे O-F O-F समानुपाती होगा किसके B-F के F या B- ठीक है इसको हम क्या करेंगे इसको थोड़ा हम बिटा लेते हैं अब क्या करेंगे देखें यहाँ पे हम लिख लेते हैं इसमें आप देखते होंगे O-M यह जितना लंबाई है उतना यह लंबाई किसका है A-B का मतलब O-M के बदले हम क्या लिख सकते हैं A-B लिख सकते हैं O-M की जितनी लंबाई है उतनी लंबाई है A-B की इसलिए हम इसके बदले हम क्या लिख सकते हैं यह लिख सकते हैं तो हम यहाँ पे क्या करेंगे इसको हम उठा के यहां ले जाते हैं तो यहां पर लिखते हैं OM बटे में है A- और B- equal to है OM बटे में है F B- उसके बाद हम इसके बदले क्या लिखेंगे AB लिखेंगे तो यहां पर हम लिख लेते हैं AB बटे में A- B- equal to OM अब एक चीह देखिए F और B- F यहां है F और B- यहां से यहां तक की दूरी निकालने के लिए हम क्या करेंगे यहां से यहां से लेके इस में से हम क्या करेंगे इतना निकाल देंगे तो इतना ने बट जाएगा हम क्या किये हैं यहां से यहां तक की दूरी निकालने के लिए पूरे में से इतना हम घटा दिये मतलब यहां से यहां तक का दूरी कितना होगा यहां से यहां तक की दूरी है O B dash और यहां से यहां तक की दूरी है F B dash अब हम F B dash निकालने के लिए क्या करेंगे इस में से यहां से यहां तक में से यह भला हटा देंगे यहां से मतलब मेरा बचेगा क्या इतना बच जाएगा इसके लिए हम क्या करेंगे किसके बदले में तो f गहता रहे हैं यहां पर जूअ कि हम लिख लेते हैंしく home O M equal to लिखे हैं A B और यहाँ F B dash equal to इसके बदले हम क्या लिखे हैं O B dash minus O F तिक यहाँ पर जो चैल्जेस की है यहाँ पर लिख देए अब क्या करेंगे इसको हम equation second माल लेंगे अब हम लेंगे यहाँ equation first और second से यहाँ लिख लेता है equation from equation first and second से second से देखिए यहाँ A B बटे में A dash B dash यहूं है A B बटे में A dash B dash दोनों में सेम है इसलिए यह दोनों क्या होगा cancel हो गया इसमें क्या बचा O B यहाँ पर बचा है O SORRY O A है O A बटा में O B dash O B dash equal to इधर क्या बचा है O F बटे में O B dash minus O F आप क्या करेंगे चिन परिपार्टी कहने का मतलव जैसे इसको हम मूल बिंदू मानेंगे इसको हम मूल बिंदू मानेंगे और इधर वाले क्या होते हैं माइनस होते हैं और इधर वाले पलस में होते हैं मतलव इसको हम मूल बिंदू मानें इधर वाले क्या होगा जितना भी भेलू होगा जै कि लेखे O A O R A यहां से यहां तेकी दूरी क्या है यू है चलिए हम यहां पे यू लेक裡面 यू और यू क्या होगा minimize में होगा क्यूंकि मूल बिनदु के left में है इसलिए MineHa होगा तेसे हम यहां पर माइनस कर दिए ठीक बटा में ओ बी डैस ओ और बी डैस यहां से यहां तकी दूरी कितनी है भी है यह प्लस में होगा क्योंकि मुल बेंदू के राइट में है तो इधर लिखें भी एक्वाल टू ओ ओ एफ ओ देख सकते हैं ओ और एफ यहां से यहां दूरी है भी तो हम लेखेंगे हमी माइनस ओ एक ह्प टो और एफ यहां से आथ की दूरी के एफ है यहां सेया दें दूरी के लिखें तो हम यहां लेख लिए f ठिक है इसको थोड़ा हम क Sakshita laadpe अब क्या करेंगे इसको पलट देते हैं इसको हम उपर कर देते हैं दोनों से तो भी जाएगा उपर माइनस तो उपर ही राता है नीचे में ने राता है यू आएगा नीचे इक्वल टू ये ये उपर जाएगा भी माइनस एफ नीचे माया एफ अब इसको इधर ले आते हैं equal to के is set यह होगा B minus U यह आएगा इदर तो minus में होगा यह होगा B minus F बट्टा में F दोनों का क्या करेंगे LCM लेंगे कितना होगा U और F U F अब देखे U से U गया बचा क्या F F को आप किसे गुना करेंगे B F होगा B से करेंगे तो उसके बाद F से F होगा बचा क्या U U से अब दोनों को हम गुना करेंगे B minus F को इधर क्या है इसको इधर लाए तो इधर 0 बचेगा इधर होगा 0 अब क्या करेंगे इसको पहले इससे multiply कर देते है minus B F minus है plus है minus plus minus minus plus minus और यह होगा U B फिर minus minus plus U F U F बचे में क्या होगा U F equal to 0 इसके कुछ नहीं तो 1 होगा अब क्या करेंगे cross multiplication करेंगा मतलब कोना कानी गुना करेंगे तो देखे इस सब ही को जो हम 1 से करेंगे तो उतना यह होगा मतलब minus B F minus U B plus U F equal to इसको हम 0 से करेंगे तो जी ओ अब क्या करते हैं इसको हम समीकरन 3rd माल लेते हैं समीकरन 3rd माल लेते हैं अब क्या करेंगे हापे समीकरन 3rd को या 3rd में U B F से भाग करने पर भाग करने पर क्या करेंगे दोनों से भाग देते हैं minus U F है minus में यहाँ U B है plus U B है plus U F है U F equal to क्या है 0 इसमें हमको भाग देना है तोनों तरब किस से U B F से U B F बटे में U B F अब बारी बारी से देते हैं सभी के बटे में है अलग-अलग करके भाग देंगे तो यह होगा कितना minus B F बटे में U B F minus है तो minus U यह B है तो B बटे में U B F फिर plus है तो plus U F यह U F बटे में यह बला U B F equal to 0 के बटे में U B और F देखे F से F गया B से B गया बचा के इधर minus उपर में 1 बटा में U फिर यहां minus है तो minus B से B U से U बचा क्या उपर में 1 नीचे में F फिर plus है तो plus यह F से F गया U से U गया बचा क्या उपर में 1 और नीचे में B किसी भी संख्या में 0 में किसी भी संख्या से भाग देंगे तो होगा 0 अब आगे बढ़ते हैं इसको क्या करते हैं हम बलाना है 1 Y F equal to कितना है 1 बटे B minus 1 बटे Q लाना है तो हम इसको उधर ले जाते है बढ़ते के उस सेट ले जाते है 1 बटे F को तो इधर क्या बचेगा 1 बटे U प्लास 1 बटे B यह माइनस में है बढ़ते उतरा जाके क्या होगा प्लास में हो जाएगा आप देखें इसको हम पहले निकलेते हैं प्लास बटे को कितना 1 बटे B माइनस है तो माइनस 1 बटे U इक्वल टू 1 बटे F आप देख सकते हैं यह हमारा प्लूफ हो गया इस परकार आप लेंस की फर्मूला को प्लूफ कर सकते हैं यह है लेंस की शूत्र है यह था उत्तर दर्पन में यहां में लिए देता है उत्तर लेंस होगा उत्तर लेंस का था यह अब हम अगले वीडियो में अब हम अगले वीडियो में करेंगे अब तर लेंस का सेम फर्मूला है लेंस अलग है